हेलो एवरीवन, नमस्कार। हिंदी कक्षा में आप सबका स्वागत है। प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में हम एक नया पाठ सीखेंगे। पाठ का नाम है पाठ सात, मेरी पाठशाला। पाठ सात, मेरी पाठशाला। आज के पाठ का नाम क्या है बच्चों? पाठ सात, मेरी पाठशाला। पाठशाला का अर्थ होता है स्कूल। पाठ का नाम क्या है बच्चों? माय स्कूल, मेरी पाठशाला, माय स्कूल। प्यारे बच्चों, यह देखिए यहाँ पर पाठशाला का चित्र है। ठीक है बच्चों, यहाँ पर कुछ छात्राएं हैं। छात्राएं, इनका इसका अर्थ होता है स्टूडेंट्स। प्यारे बच्चों, हम अपनी पाठशाला से कितना प्यार करते हैं ना, तो हमें अपनी पाठशाला के प्रति क्या करना है? हमारी पाठशाला को स्वच्छ रखना है बच्चों। ये देखिए बच्चे यहाँ पर कूड़ा इकट्ठा करके कूड़ेदान में डाल रहे हैं। यहाँ पर कुछ छात्राएं पौधों को पानी दे रहे हैं। प्यारे बच्चों, ये हमारी पाठशाला का एक छोटा सा बगीचा है। प्यारे बच्चों, जहाँ पर बगीचा होता है वहाँ से हमें शुद्ध हवा मिलती है, तो हमें छोटे-छोटे पौधे लगाना चाहिए, है ना बच्चों। कागज़ के टुकड़ों को, कूड़े को हमें कूड़ेदान में डालना चाहिए। अपनी पाठशाला को स्वच्छ रखना चाहिए, क्योंकि यह हमारी प्यारी सी पाठशाला है, है ना बच्चों। आज का हमारा पाठ क्या है? मेरी पाठशाला। अब आगे बच्चों, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कुछ चित्र है। क्या आप मुझे बता सकते हैं यह कौन है? यह हमारे प्रिय शिक्षक है। ये कौन है बच्चों? यह हमारे प्रिय शिक्षक है, यानी कि हमारे टीचर्स है। प्यारे बच्चों, हमारी टीचर्स हमें क्या-क्या सिखाती है पाठशाला में? हमें पढ़ना, लिखना, दूसरों के साथ अच्छा व्यवहार करना, है ना बच्चों। साथ साथ में अच्छी अच्छी बातें, मित्रों के साथ कैसा व्यवहार करना है, अपने माता पिता का आदर करना है, बहुत सारी बातें हमारे शिक्षक हमें बताते हैं। हमारे शिक्षक हमें सही मार्गदर्शना करवाते हैं, सही मार्ग पर चलने की सलाह देते हैं। ये हमारे गुरु हैं। हमें इनका आदर और सम्मान करना चाहिए, है ना बच्चों? यह कौन है? यह हमारे प्यारे शिक्षक हैं। अब आगे प्यारे बच्चों, यहाँ पर कुछ अन्य चित्र है। इन चित्रों को ध्यान से देखिए बच्चों। यह क्या है? हमारे पहले चित्र में क्या है बच्चों? ये पहले चित्र का अर्थ है हमें अपने दोस्तों के साथ मिलकर खेलना है, उनके साथ प्यार का बर्ताव करना है, दोस्त बन के रहना है। अगले चित्र में देखिए, यहाँ पर एक बालक एक बालिका को खाना दे रहा है। प्यारे बच्चों, इस चित्र का अर्थ होता है हमारे पास खाने के लिए फूड हो तो हमें अपने मित्रों के साथ थोड़ा सा शेयर करना चाहिए। देखिए बच्चों, यहाँ पर एक बालक है, एक बालिका है। यह बालक इस बालिका को अपने खाने में से थोड़ा सा खाना शेयर कर रहा है। प्यारे बच्चों, ये बहुत ही अच्छी बात है। फूड शेयर करना बहुत अच्छी बात है बच्चों। उम्मीद करती हूँ आप सब अपने मित्रों के साथ अपना फूड शेयर करेंगे, है ना बच्चों? अगले चित्र में देखिए, यहाँ पर एक स्पेशल चाइल्ड है, है ना बच्चों? देखिए, ऐसे बच्चों को हमारी सहायता की ज़रूरत होती है। हमें इनकी सहायता करनी चाहिए क्योंकि ये हमारे मित्र है, है ना बच्चों? ऐसे स्पेशल चाइल्ड की सहायता करनी चाहिए, है ना? अब आगे यह देखिए बच्चों, इस चित्र में तीन बच्चे हैं। ये क्या कर रहे हैं? ये किताब को तीन बच्चे पढ़ रहे हैं। इसका अर्थ है हमारी पुस्तकें अपने मित्रों के साथ शेयर करनी चाहिए। अब अगले चित्र में देखिए, यहाँ पर क्या है? बच्चे, दो बच्चे खिलौनों से खेल रहे हैं। प्यारे बच्चों, इस चित्र का अर्थ होता है अपने खिलौने अपने मित्रों के साथ शेयर करना चाहिए। ये अंतिम चित्र में देखिए बच्चों, ये क्या कर रहे हैं? दो बालक झगड़ा कर रहे हैं। झगड़ा करना बुरी बात है बच्चों। हमें सदा मित्रों जैसा व्यवहार करना चाहिए, झगड़ा कभी भी नहीं करना चाहिए। ये सारी अच्छी बातें हमें कहाँ से प्राप्त होती है? हमारी प्यारी सी पाठशाला से, है ना बच्चों? अब आगे प्यारे बच्चों, ये है हमारा आज का पाठ मेरी पाठशाला। हम शुरू करें बच्चों। ये देखिए यहाँ पर चित्र में कौन है? चित्र में एक बालक है, एक बड़े बुजुर्ग है, है ना बच्चों? ये है चाचा जी। ये कौन है बच्चों? यह बालक का नाम है चिंटू। क्या है बालक का नाम? चिंटू। और ये है चिंटू के चाचा जी। चाचा जी का अर्थ होता है फादर्स ब्रदर। फादर्स के ब्रदर को क्या कहते हैं बच्चों? चाचा जी। ये किसके चाचा जी है? चिंटू के चाचा जी है। अभी हम पाठ को शुरू करें बच्चों, ध्यान से सुनिएगा। चाचा जी, चिंटू इधर आओ। चाचा जी ने क्या कहा बच्चों? चिंटू इधर आओ। डियर चिल्ड्रन, चाचा जी means uncle, father's brother, okay ना? Uncle called Chintu come here. Chintu आया। जी क्या बात है चाचा जी? चिंटू क्या पूछा बच्चों चाचा जी से? जी क्या बात है चाचा जी? Yes uncle, what is the matter? चाचा जी, क्या आज तुम स्कूल नहीं जाओगे? चाचा जी ने क्या पूछा बच्चों चिंटू से? क्या आज तुम स्कूल नहीं जाओगे? चिंटू चिंटू बोला, जी हाँ चाचा जी जाऊंगा। जी हाँ, जी हाँ का मतलब होता है यस। जी हाँ चाचा जी जाऊंगा, अभी मैं नहाने जा रहा हूँ। Dear children, uncle called Chintu, Chintu come here. Chintu came. He replied, yes, what is the matter uncle? Uncle asked him, won't you go to school today? What uncle asked the children? Won't you go to school today? Chintu replied, yes. Yes uncle, will go right now. I am going to take a bath. What Chintu replies children? Yes uncle, will go right now. I'm going to take a bath. अब आगे चाचा जी, क्या अभी नहाने जा रहे हो? क्या पूछा चाचा जी ने बच्चों? क्या अभी नहाने जा रहे हो? अब समय क्या हुआ है? समय का अर्थ होता है बच्चों टाइम। अब समय क्या हुआ है? तुम्हें जल्दी उठना चाहिए था, तुमने देर क्यों कर दी? प्यारे बच्चों दोबारा सुनिए, चाचा जी ने क्या कहा? चाचा जी, क्या अभी नहाने जा रहे हो?
अब समय क्या हुआ है? तुम्हें जल्दी उठना चाहिए था, तुमने देर क्यों कर दी? Dear children, uncle asked, are you going to take a bath now? What is the time now? You should have got up early. Why are you late? Once again children, uncle asked Chintu, are you going to take a bath now? What is the time now? You should have got up early. Why are you late? प्यारे बच्चों, चाचा जी ने चिंटू से पूछा, क्या अभी नहाने जा रहे हो? अब समय क्या हुआ है? तुम्हें जल्दी उठना चाहिए था, तुमने देर क्यों कर दी? क्योंकि चिंटू देर से उठा था, वो स्कूल जाने के लिए अभी तैयार नहीं था, इसलिए चाचा जी चिंटू से पूछ रहे थे। ठीक है बच्चों, अब आगे। चिंटू, कल रात मैं देर तक टीवी देखता रहा। चिंटू ने क्या कहा बच्चों? चिंटू ने कहा, कल रात मैं देर तक टीवी देखता रहा। Uncle, I kept watching TV till till late last night. What Chintu replied children? I kept watching TV till late last night. चाचा जी, देखो बच्चों को ज्यादा समय तक टीवी नहीं देखना चाहिए, वह बुरी आदत है। चाचा जी ने क्या कहा बच्चों? देखो बच्चों को ज्यादा समय तक टीवी नहीं देखना चाहिए, वह बुरी आदत है। चाचा जी ने क्या कहा बच्चों? टीवी ज्यादा देर तक नहीं देखना चाहिए। किसको? बच्चों को टीवी ज्यादा देर तक नहीं देखना चाहिए, क्योंकि यह बुरी बात है। प्यारे बच्चों, बुरी बात क्यों है? जब आप लोग देर रात तक टीवी देखते हो तो कब सोओगे? देर से सोओगे और सुबह देर से उठोगे तो पाठशाला सही समय पर कैसे पहुंचोगे? अगर हमको पाठशाला सही समय पर पहुंचना है तो हमें क्या करना है बच्चों? रात में हमें जल्दी सोना है, सुबह हमें जल्दी उठना है। Uncle said, look, children should not watch TV for long. It is a bad habit. What uncle said children? Look, children should not watch TV for long. It is a bad habit. अब आगे चिंटू, ठीक है चाचा जी, देखिए अब मैं जल्दी तैयार हो जाऊंगा। क्या कहा चिंटू बच्चों? ठीक है चाचा जी, देखिए अब मैं जल्दी तैयार हो जाऊंगा। तैयार का अर्थ होता है ready. Chintu said, okay, see uncle, now I will be ready soon. What Chintu said children? Okay, see uncle, now I will be ready soon. अब आगे, चाचा जी तुम्हारी पाठशाला में कितने अध्यापक हैं? चाचा जी ने क्या पूछा बच्चों? तुम्हारी पाठशाला में कितने अध्यापक हैं? Uncle asked, how many teachers are there in your school? How many teachers are there in your school? Chintu, मेरी पाठशाला में तीन अध्यापक, अध्यापक का अर्थ होता है टीचर बच्चों, ठीक है, तीन अध्यापक और दो अध्यापिकाएं हैं। प्यारे बच्चों, अध्यापक का अर्थ होता है मेल टीचर, अध्यापिकाएं का अर्थ होता है फीमेल टीचर। ठीक है बच्चों, डोंट गेट कंफ्यूज। मेरी पाठशाला में तीन अध्यापक और दो अध्यापिकाएं हैं। My school has three male teachers and two female teachers. What Chintu replied children? My school has three male teachers and two female teachers. चाचा जी, तुम्हारी पाठशाला में कौन-कौन से विषय सिखा रहे हैं? विषय का अर्थ होता है सब्जेक्ट। क्या है बच्चों? सब्जेक्ट। चाचा जी ने पूछा, तुम्हारी पाठशाला में कौन-कौन से विषय सिखा रहे हैं? Uncle asked Chintu, what subjects are teaching in your school? Chintu, मेरी पाठशाला में हिंदी, अंग्रेजी, कन्नड़ के साथ-साथ गणित और विज्ञान भी सिखाते हैं। चिंटू ने क्या कहा बच्चों? मेरी पाठशाला में हिंदी, अंग्रेजी, अंग्रेजी का अर्थ होता है इंग्लिश सब्जेक्ट, कन्नड़ के साथ-साथ गणित और विज्ञान भी सिखाते हैं। गणित का अर्थ होता है मैथमेटिक्स, विज्ञान का अर्थ होता है साइंस। ठीक है बच्चों, दोबारा सुनिए। मेरी पाठशाला में हिंदी, अंग्रेजी, कन्नड़ के साथ-साथ गणित और विज्ञान भी सिखाते हैं। Dear children, Chintu replies, in my school Hindi teaches English, Kannada as well as mathematics and science. What Chintu replied children? In my school, Hindi teaches English, Kannada as well as mathematics and science too. अब आगे चाचा जी तुम्हारी कक्षा में कितने छात्र हैं? छात्र का अर्थ होता है स्टूडेंट्स, कक्षा का अर्थ होता है क्लास। चाचा जी ने क्या पूछा? तुम्हारी कक्षा में कितने छात्र हैं? Uncle asked how many students are there in your class. Chintu मेरी कक्षा में पैंतीस, पैंतीस का अर्थ होता है थर्टी फाइव। क्या है बच्चों? थर्टी फाइव, पैंतीस, पैंतीस का अर्थ होता है थर्टी फाइव, पैंतीस छात्र है। इनमें पंद्रह छात्र और बीस छात्राएं हैं। मीन्स छात्र मीन्स बॉय स्टूडेंट्स और बीस छात्राएं, छात्राएं means girl students. Okay children, मेरी कक्षा में पैंतीस छात्र हैं, इनमें पंद्रह छात्र और बीस छात्राएं हैं। Chintu replies, there are thirty-five students in my class. They have fifteen boys and twenty girls. What Chintu replied children? There are thirty-five students in my class. They have fifteen boys and twenty girls. अब आगे प्यारे बच्चों यह देखिए, चाचा जी अपनी पसंद का विषय कौन सा है? क्या है बच्चों, चाचा जी ने क्या पूछा चिंटू से? अपनी पसंद का विषय कौन सा है? Uncle asked what is your topic of choice. What uncle asked children? What is your topic of choice? Chintu मेरी पसंद का विषय हिंदी है। चिंटू ने क्या बोला जब चाचा जी ने पूछा अपनी पसंद का विषय कौन सा है? चिंटू ने कहा मेरी पसंद का विषय हिंदी है। Dear children, uncle asked what is your topic of choice? Chintu replied my topic of choice is Hindi. What Chintu replied children? My topic of choice is Hindi. चाचा जी तुम्हें हिंदी क्यों पसंद है? चाचा जी ने क्या पूछा? तुम्हें हिंदी क्यों पसंद है? Uncle asked why do you like Hindi? What uncle asked children? Why do you like Hindi?
तुम्हा, तुम्हें हिंदी क्यों पसंद है? क्या पूछा चाचा जी ने? तुम्हें हिंदी क्यों पसंद है? Why do you like Hindi? Chintu, हमारे हिंदी अध्यापक बहुत रोचक ढंग से पढ़ाते हैं। वे हमें अच्छी अच्छी कहानियाँ भी सुनाते हैं। चिंटू को हिंदी सब्जेक्ट क्यों पसंद है बच्चों? हिंदी के जो अध्यापक है वो बहुत रोचक ढंग से, मतलब कि बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं। वे हमें पाठ के साथ साथ अच्छी अच्छी कहानियाँ, कहानियाँ का अर्थ होता है स्टोरीज, कहानियाँ भी सुनाते हैं। हिंदी सब्जेक्ट चिंटू को क्यों पसंद है? हिंदी के अध्यापक पाठ के साथ साथ अच्छी अच्छी कहानियाँ भी सुनाते हैं, इसलिए चिंटू को हिंदी सब्जेक्ट पसंद है। Dear children, when uncle asked why do you like Hindi, Chintu replies, our Hindi teacher teach very interestingly. What he said, children? Our Hindi teacher teach very interestingly. He also tells us good stories. What he said, children? Our Hindi teacher teach very interestingly. He also tells us good stories. So I like Hindi. अब आगे चाचा जी, तुम पढ़ाई के साथ साथ और क्या क्या करते हो? क्या पूछा चाचा जी ने? तुम पढ़ाई के साथ साथ और क्या क्या करते हो? Uncle asked, what else do you do with studies? क्या पूछा बच्चों? What else do you do with studies? पढ़ाई के साथ साथ और क्या क्या करते हो? चिंटू, मैं खूब खेलता हूँ। Chintu replies, I play a lot. What Chintu replied? I play a lot. चाचा जी, तुम पढ़ाई के साथ साथ और क्या क्या करते हो? क्या पूछा बच्चों? चाचा जी ने, तुम पढ़ाई के साथ साथ और क्या क्या करते हो? चिंटू ने क्या कहा चाचा जी से? मैं खूब खेलता हूँ। Uncle asked, what else do you do with studies? So Chintu replied, I play a lot. चाचा जी, तुम्हें कौन सा खेल पसंद है? Uncle asked him, which sport do you like? तुम्हें कौन सा खेल पसंद है? खेल का अर्थ होता है स्पोर्ट्स। ओके चिल्ड्रन, सो चाचा जी ने क्या पूछा? तुम्हें कौन सा खेल पसंद है? चिंटू, चिंटू क्या कहता है? मुझे गेंद खेलना अच्छा लगता है। गेंद का अर्थ होता है ball B A L L ball. गेंद को बॉल कहते हैं। ठीक है बच्चों, चाचा जी ने चिंटू से क्या पूछा? तुम्हें कौन सा खेल पसंद है? चिंटू ने कहा, मुझे गेंद खेलना अच्छा लगता है। Uncle asked which sport do you like? Chintu reply I like to play ball. What he like to play children? Ball. अब आगे बच्चों, चाचा जी क्यों अच्छा लगता है? चाचा जी का अगला प्रश्न क्या था? आपको गेंद खेलना क्यों अच्छा लगता है? किससे पूछ रहे थे? चिंटू से। चिंटू को गेंद खेलना पसंद है ना, तो चाचा जी ने क्या पूछा? तुम्हें गेंद खेलना क्यों अच्छा लगता है? चिंटू क्या कहता है देखते हैं बच्चों। चिंटू, गेंद खेलते समय हम खूब भाग दौड़ करते हैं, हाथ पांव हिलाते हैं, खेल खेलते खेलते समय का पता ही नहीं चलता। मैं कभी जीत जाता हूँ तो कभी हार भी जाता हूँ। गेंद खेलने से हम स्वस्थ रहते हैं। स्वस्थ का अर्थ होता है हेल्दी। हम दोबारा पढ़े इस पैराग्राफ को। चिंटू कहता है, गेंद खेलते समय हम खूब भाग दौड़ करते हैं, हाथ पांव हिलाते हैं, खेल खेलते खेलते समय का पता ही नहीं चलता। मैं कभी जीत जाता हूँ तो कभी हार भी जाता हूँ। गेंद खेलने से हम स्वस्थ रहते हैं। Dear children, uncle asked why do you like it? Chintu replied, we run a lot. We run a lot while playing ball. Hands and feet move. It is not known while playing the game. I sometimes win and sometimes I lose. We keep healthy by playing ball. Once again children, we run a lot while playing ball. Hands and feet move. It is not known while playing the game. I sometimes win and sometimes I lose. We keep healthy by playing ball. चाचा जी, अच्छा चलो नहाकर वर्दी पहनकर, वर्दी का अर्थ होता है अब आगे चाचा जी अच्छा चलो नहाकर वर्दी पहनकर आओ। चाचा जी ने क्या कहा बच्चों? अच्छा चलो नहाकर वर्दी पहनकर आओ। वर्दी का अर्थ होता है यूनिफॉर्म। नाश्ता तैयार है। नाश्ता इसका अर्थ होता है ब्रेकफास्ट। तैयार का अर्थ होता है रेडी। चाचा जी ने क्या कहा बच्चों? अच्छा चलो नहाकर वर्दी पहनकर आओ, नाश्ता तैयार है। Uncle said okay let's take a bath and wear uniform, breakfast is ready. What uncle said children? Okay let's take a bath and wear uniform, breakfast is ready. Chintu ठीक है चाचा जी मैं अभी आया। Chintu said okay uncle I just arrived. What Chintu said children? Okay uncle I just arrived. प्यारे बच्चों, ये था हमारा पाठ मेरी पाठशाला। प्यारे बच्चों, पाठ को पढ़ना बहुत ज़रूरी है। पाठ को पढ़कर इस पाठ के अर्थ को समझना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है बच्चों, क्योंकि इसमें आपकी पाठशाला के संबंधित सारे विषय है। प्यारे बच्चों, इस पाठ का अर्थ है हमें जल्दी सोना है, हमें सुबह जल्दी उठना है, उठकर पाठशाला सही समय पर पहुंचना है। ठीक है बच्चों, प्यारे बच्चों, ये था हमारा आज का पाठ मेरी पाठशाला। आज का पाठ यहीं पर समाप्त होता है बच्चों। अगली कक्षा में हम फिर से मिलेंगे एक नए पाठ के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।